साल 1990 Jammu and Kashmir project construction corporation का एक temporary site supervisor Rashid Rashid एक ब्रिज कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट को मैनेज कर रहे थे जब उनके पास कुछ आर्म्ड लोग आते हैं और उनसे सीमेंट की बोरियां की डिमांड करते हैं। बेसिकली हफ्ता वसूली करने के लिए आए थे। यह काफी आम सी बात थी 1990s के कश्मीर में। मगर रशीद ने सीमेंट बैग देने से मना कर दिया, कहा कि महीने के अंत में आ जाना तो मेरे पास, मैं अपनी पगार से, अपनी सैलरी से तुम्हें हफ्ता दे दूंगा, लेकिन यह सीमेंट की बोरियां, सरकारी सीमेंट की बोरियां मैं तुम्हें नहीं दे सकता। हफ्ता लेने वालों को यह जुर्रत तो कहीं से मंजूर ना हुई। उन्होंने रशीद को ही किडनैप कर लिया और कुछ दिन बाद एक नाले के पास रशीद अधमरे हालत में पाए गए, उनकी सारी हड्डियां तोड़ दी गई थी। जेकेपीसीसी के जब मैनेजिंग डायरेक्टर को यह खबर पहुंची कि एक टेम्पररी साइट सुपरवाइजर ने अपनी हड्डियां तोड़वा ली, अपनी जान खतरे में डाल दी सरकार की कुछ सीमेंट की बोरियां बचाने के लिए, तो मैनेजिंग डायरेक्टर ने भाई उसे अस्पताल ले गए और रशीद को जेकेपीसीसी में इंजीनियर की परमानेंट नौकरी भी दे दी। रशीद अब बन जाते हैं engineer rashid. अगर ये सिर्फ एक कहानी होती या देश के किसी और भाग से होती तो शायद इसमें एक फील गुड एंडिंग हो जाती, अभी तक पिक्चर भी बन चुकी होती। मगर कहानी जम्मू एंड कश्मीर से है तो इसमें कुछ सीधा तो हो नहीं सकता है। 2005 में उसी engineer rashid को मिलिटेंट ग्रुप्स को सपोर्ट करने के चार्जेस पे स्पेशल ऑपरेशंस ग्रुप ने उन्हें अरेस्ट किया, 3 महीने डिटेन किया, टॉर्चर भी किया, फिर कोर्ट ने चार्जेस को डिसमिस कर दिया। बाद में कुछ एलेजिड प्रो गवर्नमेंट गनमैन ने उन्हें किडनैप कर लिया। उनके पिताश्री को गाय बकरी प्रॉपर्टी बेचकर रैंसम देकर उन्हें छुड़वाना पड़ा, उनकी जान बचानी पड़ी। 2008 में रशीद ने पॉलिटिक्स में एंट्री मारी, एमएलए बने। 2014 में फिर से जीते और खुद की पार्टी भी बना ली। 2024 के लोकसभा इलेक्शंस में यूएपीए के मुकदमे के तहत तिहाड़ जेल में बंद engineer rashid इलेक्शन लड़ते हैं बारामूला लोकसभा सीट से, जहां उनके ओपोनेंट थे former chief minister Omar Abdullah. लेकिन वो अब्दुल्ला को हराते नहीं है, 2 लाख वोट से हराते हैं। और आज ये जो चुनाव हो रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर में, उसका नतीजा तय करने में engineer rashid का एक बड़ा हाथ भी हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में। engineer rashid इस इलेक्शन के इकलौते इंटरेस्टिंग फिनोमिना नहीं है। एलिगेशन, काउंटर एलिगेशन, कौन सिंपैथाइजर है, कौन कोलैबोरेटर है, अम, कहीं एक तरफ एकता की बातें हो रही हैं कि एक तरफ आजादी की बात। जब जम्मू एंड कश्मीर इलेक्शंस की हो तब कुछ सीधा तो हो नहीं सकता है, जो दिखता है वो है नहीं, जो है वो दिखता नहीं। engineer rashid तो बस इसी खेल का एक इंटरेस्टिंग उदाहरण है, ऐसे और भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं। जम्मू एंड कश्मीर आज 3 फेजेस में इलेक्शन के थ्रू जा रहा है। 18 सितंबर को फर्स्ट फेज ऑफ पोलिंग हो चुकी है, 25 सितंबर को सेकंड फेज और थर्ड फेज 1 अक्टूबर को हो रही है और रिजल्ट्स 8 अक्टूबर को हमें पता चल जाएंगे। 10 साल बाद जम्मू एंड कश्मीर में असेंबली इलेक्शंस हो रहे हैं। Article 370 हटने के बाद पहली बार अब असेंबली इलेक्शन, इसका नतीजा क्या होगा? deshbhakt पर समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे इस सुप्रीम कोर्ट मैंडेट इलेक्शन से जम्मू एंड कश्मीर की तकदीर बदल सकती है या फिर नहीं भी।
क्या होगा इस बार इस इलेक्शन के बाद? सुख, शांति उसकी बहाली होगी या फिर से हालात बिगड़ भी सकते हैं? क्योंकि जिन कैंडिडेट्स को एक टाइम पर गवर्नमेंट सेपरेटिस्ट कह रहे थे, अब वो भी इलेक्शन लड़ रहे हैं। अगर वो इलेक्शन जीतेंगे तो इंपैक्ट क्या होगा? और क्यों इस बात पर सियासत गरमाई हुई है कि बीजेपी वोट स्प्लिट करने के लिए कुछ भी कर सकती है? अब देखिए, थोड़ी सी हिस्ट्री जाने बिना आप J&K का ए एंड बी भी नहीं पकड़ पाओगे। देखिए, ये है जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख का नक्शा। ये सबसे पहले जम्मू एंड कश्मीर स्टेट का हिस्सा था लद्दाख, फिर फिफ्थ अगस्त 2019 को बीजेपी सरकार के Article 370 रद्द करने के साथ साथ स्टेट का भी विभाजन कर दिया गया। कारगिल और लेह डिस्ट्रिक्ट को अलग करके लद्दाख Union Territory बना दिया गया। अभी जम्मू एंड कश्मीर स्टेट नहीं है, Union Territory है, जिसके दो मेन रीजन्स हैं, जम्मू और कश्मीर। पीर पंजाल माउंटेन रेंज दोनों इलाकों को डिवाइड करता है। कश्मीर रीजन वैली का रीजन है, जम्मू कंपैरेटिवली ज्यादा पहाड़ी इलाका है। 60% पॉपुलेशन कश्मीर में रहती है, 40% पॉपुलेशन जम्मू में रहती है। यहां टूरिज्म इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री है, पर सिर्फ कुछ पॉकेट्स में ज्यादातर लोग एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर पर डिपेंड करते हैं। आजादी से पहले जम्मू एंड कश्मीर एक प्रिंसली स्टेट था। हरि सिंह रियासत के महाराजा थे, फ्यूडल जमींदारी का सिस्टम चलता था। पॉपुलेशन मुस्लिम मेजॉरिटी थी, मगर एक डिस्टिंक्ट कल्चर भी है। 1947 में राजा इस फैसले को टालते रहे कि वो इंडिया ज्वाइन करेंगे या पाकिस्तान के पास जाएंगे या फिर इंडिपेंडेंट रहना पसंद करेंगे, उसकी कोशिश करेंगे। इतने में पुंछ इलाके में राजा के खिलाफ रिबेलियन शुरू होता है, जिसको पाकिस्तान सपोर्ट करती है, आग में घासलेट डालती है। पाकिस्तान खुद इन्फिल्ट्रेटर्स भेजना शुरू कर देता है इलाके के अंदर। राजा घबरा जाता है, इंडिया से मदद मांगता है, मदद दी जाती है, पर इस शर्त पर कि जम्मू एंड कश्मीर इंडिया का हिस्सा बने। एग्रीमेंट साइन होता है, इंडिया पाकिस्तान के बीच में जंग होती है, यूएन मैंडेटेड सीज फायर होता है और जम्मू एंड कश्मीर के कुछ हिस्सों को छोड़कर बाकी सब इंडिया के एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर आ जाता है। पॉपुलर लीडर शेख अब्दुल्ला, जो नेहरू के काफी अच्छे दोस्त माने जाते थे एक टाइम पर, सोशलिस्ट नेता थे, उन्हें कश्मीर के गवर्नमेंट का हेड बनाया जाता है। उनकी पार्टी एनसी या नेशनल कॉन्फ्रेंस पावर में आती है। Article 370 पर भी एक ब्रॉड अग्रीमेंट बनता है। यह आर्टिकल कश्मीर को काफी स्पेशल प्रोविजंस और ऑटोनॉमी देता है कि भाई डिफेंस, फॉरेन अफेयर्स, कम्युनिकेशन के मुद्दों को छोड़कर जम्मू एंड कश्मीर असेंबली बाकी डिसीजंस इंडिपेंडेंटली ले सकती है। 1952 से आज तक की कहानी में काफी अप्स एंड डाउन्स आते हैं। 1953 में नेहरू शेख अब्दुल्ला को अरेस्ट करवाते हैं, 1964 में उन्हें रिहा किया जाता है। इंडिया और पाकिस्तान के बीच में 1965, 1971 में दो जंग भी हो जाती है। jammu kashmir में एनसी और कांग्रेस की सरकारें बनती हैं और धीरे-धीरे Article 370 डाइल्यूट होना शुरू हो जाता है। इंडिया की ज्यादातर लॉज कश्मीर में एप्लीकेबल होने लगती हैं।
मीनवाइल काफी anti Congress, anti National Conference sentiment state में बनने लगता है कि इन्होंने तो भाई टू पार्टी सिस्टम बना के रखा है, एक जाता है तो दूसरा आ जाता है। इसीलिए 1987 में इलेक्शंस के दौरान मुस्लिम यूनाइटेड फ्रंट के बैनर तले बहुत सारी पार्टीज ने इकट्ठा होकर कंटेस्ट किया। अब यह ओपन सीक्रेट है कि इस इलेक्शन में रिगिंग हुई थी ताकि इस फ्रंट को सीट्स ना मिले। नतीजा यह हुआ कि चुनाव जो लड़ रहे थे लोग, उन्होंने सिस्टम के खिलाफ ही बंदूक उठाने का फैसला कर लिया। पाकिस्तान को दिखा यहां एडवांटेज और शुरू हो गया यहां मिलिटेंसी का भीषण दौर, जिसे पाकिस्तान ने ताबड़तोड़ सपोर्ट किया। इस मिलिटेंसी ने एक इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट रूप भी ले लिया। Pakistan deep state, Pakistan army, ISI ने भर भर कर मिलिटेंट्स, फंडामेंटलिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को यहां सपोर्ट किया। मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन ने कश्मीरी पंडितों को टेरराइज करना शुरू किया और 1990s में होता है कश्मीरी पंडितों का वैली से मास एक्सोडस। बड़े लेवल पर इंडियन आर्मी कश्मीर में उनकी तैनातगी शुरू हो जाती है और 40 सालों से मिलिटेंट्स और आर्मी के बीच में एक मानो जंग सी छिड़ी हुई है, एक सिमरिंग अंडरस्कोर वॉर चल रही है। हजारों इनोसेंट लाइव्स जा चुकी हैं इसी जंग में। 2014 में भाजपा और पीडीपी, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की कोalition सरकार बनाती है। पीडीपी को एक एक्स कांग्रेस लीडर मुफ्ती मोहम्मद सईद ने 1999 में फॉर्म किया था। यह अलायंस 2018 में टूट जाती है, प्रेसिडेंट्स रूल लग जाता है स्टेट में। फिर आता है 5 अगस्त 2019, सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिलैटरली Article 370 को रद्द कर देती है और देश के इतिहास में पहली बार ऐसा होता है कि एक स्टेट को डाउनग्रेड करके Union Territory बना दिया जाता है। 370 अपने आप में एक बहुत बड़ा ब्रह्मांड है। It's a universe of controversy, of counter opinions. उस पर अलग से एपिसोड हमने बना के रखा है, देख लीजिएगा अगर टाइम मिले। पूरे स्टेट में इंटरनेट शटडाउन होता है, मोबाइल नेटवर्क बंद होता है, पॉलिटिकल लीडर्स अरेस्ट होते हैं और स्ट्रिक्ट सिक्योरिटी डिप्लॉयमेंट होती है। धीरे धीरे सिचुएशन को नॉर्मल करने की कोशिश की जाती है, मगर अभी भी पूरी तरीके से माहौल शांतिपूर्ण नहीं हुआ है। लेकिन इस दौरान सुप्रीम कोर्ट दो इंपॉर्टेंट फैसले सुनाती है। एक कि Article 370 रद्द होना कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है। दूसरा कि इलेक्शन कमीशन को 30 सितंबर से पहले जम्मू एंड कश्मीर में चुनाव करवाने होंगे। 30 सितंबर 2024 से पहले आप चुनाव कराइए और सरकार को जल्द ही यह भी डायरेक्शन दिया जाता है कि जम्मू एंड कश्मीर का स्टेटहुड आप रिस्टोर करिए। अभी इलेक्शन हो रहे हैं मगर Union Territory के रूप में हो रहे हैं, जहां हर चीज के लिए एलजी की इजाजत चाहिए। अगर दिल्ली पॉलिटिक्स आप फॉलो करते हैं तो आप समझ चुके होंगे कि वहां क्या हो रहा है। पर क्लियर सेंटिमेंट तो यही है कि Union Territory से उठकर स्टेटहुड जल्दी मिले जम्मू एंड कश्मीर को, और इसी आशा में, इसी उम्मीद की वजह से लोग आज भर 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 कर वहां वोटिंग करना चाहते हैं। 18 सितंबर को first phase of polling Jammu and Kashmir में 61% परसेंट वोटिंग रिकॉर्ड हुआ, जो पिछले सात असेंबली इलेक्शन में सबसे ज्यादा है। जो भी पार्टी जीते, एक चीज तो श्योर है फर्स्ट फेज ऑफ पोलिंग के बाद कि डेमोक्रेसी की जीत हो रही है अभी जम्मू एंड कश्मीर में। फॉर एग्जाम्पल ये देखिए, किश्तवाड़ में 80 परसेंट वोटिंग, डोडा में 71 परसेंट, रामबन में 70 परसेंट वोटिंग। और यही नहीं, मिलिटेंसी हॉटबेड्स की अगर हम बात करें, पुलवामा, अनंतनाग, कुलगाम, शोपियां, इन सारे डिस्ट्रिक्ट्स में अच्छी खासी वोटिंग देखी गई है। याद रखिए ये वो जगह है जहां 30-30 साल से ज्यादा लोगों ने इलेक्शंस को बॉयकॉट करके रखा था, हुर्रियत ने जाकर लोगों को धमका के रखा था, लेकिन अब यहां वोटिंग आराम से हो रही है, बिना किसी डर के हो रही है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी एक अचीवमेंट है। तो क्या जम्मू एंड कश्मीर अब पूरे देश के लिए भी एक एग्जाम्पल सेट कर सकती है? क्या सेकेंड फेज ऑफ पोलिंग में 61% से भी ज्यादा वोटिंग हो सकती है? इस सवाल का जवाब आप Probo पर जाकर दे सकते हो। सवाल फिर से ध्यान से सुन लेना, voter turnout in phase two of Jammu and Kashmir assembly elections 2024 to be higher than phase one. उत्तर आप साफ हां या ना में दे सकते हो on Probo, India first opinion trading app. अगर आपके पास स्ट्रांग ओपिनियन है, अगर आपके पास नॉलेज है तो Probo पर बताओ एंड विन। और इलेक्शंस ही नहीं, बाय द वे, Probo पे आप cricket, economy, weather, breaking news, सब चीजों पर जिन पर आपकी पकड़ है उस पर आप ओपिनियन शेयर कर सकते हो। Probo को तीन करोड़ से ज्यादा यूजर्स आज ट्रस्ट करते हैं और इसमें आप अपने नॉलेज और कॉन्फिडेंस के हिसाब से ओपिनियन ट्रेडिंग कर सकते हैं और अपने मनपसंद अमाउंट पर क्वांटिटी इंक्रीज भी कर सकते हैं अगर आप कॉन्फिडेंट हैं। उसके बाद अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ डिपॉजिट या विड्रॉल कर सकते हैं और वो भी आसान तरीके से यूपीआई, पेटीएम जैसे ऐप्स के जरिए। सवाल फिर से सुन लीजिएगा, phase two of Jammu and Kashmir assembly election में क्या और भी ज्यादा वोटिंग परसेंटेज हम देख पाएंगे? यस या नो पर आप जवाब दे सकते हैं Probo ऐप पर। लिंक मैंने ऐप का नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे देकर रखा है। अगर इस लिंक को अगर आप यूज करोगे तो आप hundred rupees up to hundred rupees joining amount भी जीत सकते हो। Anyways, back to the story. और अब पता चले कि स्टोरी आगे कहां से जा रही है 2024 में। इस इलेक्शन में चार मेन पार्टीज हैं, कांग्रेस, बीजेपी, एनसी और पीडीपी, और कई छोटी छोटी पार्टीज हैं जो कंटेस्ट कर रही हैं, जैसे कि सीपीएम है, पैंथर्स पार्टी है, आवामी इत्तेहाद पार्टी है, अपनी पार्टी है, पीपल्स कॉन्फ्रेंस और जमाते इस्लामी भी है। जमाते इस्लामी क्यों इंटरेस्टिंग है उस पर अभी हम आते हैं। इंडिया ब्लॉक पे कांग्रेस, नेशनल कॉन्फ्रेंस, सीपीएम और पैंथर्स पार्टी है। बीजेपी की कोई ऑफिशियल अलायंस नहीं है, पर कई छोटी पार्टीज के साथ अनऑफिशियल अंडरस्टैंडिंग है। कुल मिलाकर पूरे 90 सीट है, मेजॉरिटी मार्क 46, 43 सीट्स जम्मू में आती हैं, 47 कश्मीर में आती हैं। वैसे इस पर भी काफी दिनों से कंट्रोवर्सी चल रही है कि 2022 में जो Union Territory में डीलिमिटेशन हुआ उसमें जम्मू की 6 सीट्स बढ़ा दी गई और कश्मीर में सिर्फ एक, जबकि पॉपुलेशन ग्रोथ दोनों एरियाज में ऑलमोस्ट सेम था, ज्यादा फर्क नहीं था। अब डेमोग्राफिक्स अगर आप देखें तो 68% मुस्लिम आबादी है, 29% हिंदू आबादी है, 2% सिख आबादी है। 50 टू 55% कश्मीरी स्पीकिंग लोग हैं, कश्मीरी मुस्लिम और पंडित दोनों। 20% डोगरा हैं जो ज्यादातर जम्मू के प्लेन्स में रहते हैं और मेजॉरिटी वो हिंदू हैं। पीर पंजाल और जम्मू के पहाड़ों में गुज्जर और बकरवाल कम्युनिटी और पहाड़ी कम्युनिटी भी रहती है, दोनों की संख्या अराउंड 8 टू 10% है। बीजेपी और कांग्रेस दोनों का ही स्ट्रांग होल्ड जम्मू है। 2024 के लोकसभा इलेक्शंस में जम्मू की दोनों सीट्स पर बीजेपी की जीत हुई और कांग्रेस सेकंड पोजीशन पर आई। एनसी और पीडीपी कश्मीर में ज्यादा इंफ्लुएंशियल है। लोकसभा में एनसी कश्मीर की दो सीट जीतती हैं, एक सीट engineer rashid जीतते हैं और पीडीपी दोनों ही सीट्स में सेकंड आती है। एनसी नॉर्थ कश्मीर श्रीनगर ज्यादा स्ट्रांग है और पीडीपी का गढ़ साउथ कश्मीर माना जाता है। पीडीपी गुपकर अलायंस का पार्ट होने के बावजूद अलग से इलेक्शन कंटेस्ट कर रही है, पर कहा जाता है जरूरत पड़ने पर एनसी और कांग्रेस के साथ पोस्ट पोल अलायंस हो सकता है। वहीं बीजेपी के साथ अलायंस टूटने के बाद पीडीपी काफी वीक बन चुकी है, बहुत सारे लीडर्स पार्टी छोड़ भी चुके हैं, अक्सर ऐसा ही होता है। कश्मीर में बीजेपी ने लोकसभा में कंटेस्ट नहीं किया था, इस बार कुछ सीट में कंटेस्ट कर रही है और कुछ सीट्स में अपनी पार्टी पीपल्स कॉन्फ्रेंस जैसी छोटी पार्टीज के साथ अनऑफिशियल अलायंस उन्होंने बनाया है। इनको बीजेपी की प्रॉक्सी पार्टीज भी बुलाया जाता है। बीजेपी की स्ट्रैटेजी सिंपल है, जम्मू को पूरी तरीके से स्वीप कर लो, डोगरा, पहाड़ी, कश्मीरी पंडित कम्युनिटी को कंसोलिडेट करके। बीजेपी ने फरवरी 2024 में पहाड़ी कम्युनिटी को एसटी स्टेटस भी ग्रांट कर दिया उसके वोट हासिल करने के लिए। उसी के साथ साथ उम्मीद यह है कि कश्मीर में एनसी कांग्रेस एक तरफ और पीडीपी बीच में, उनके वोट्स बढ़ जाएँ और कुछ सीट्स बीजेपी को भी मिल जाए या उनके फ्रेंडली पार्टीज को मिल जाए। वही इंडिया ब्लॉक की स्ट्रैटेजी है कि NC Congress alliance Kashmir valley में स्वीप करे और जम्मू रीजन में कांग्रेस बीजेपी के एंटी इनकम्बेंसी के चलते वहाँ भी कुछ सीट्स हथिया ले। पर क्या ऐसा हो पाएगा या नहीं, यह डिपेंड करता है कि बीजेपी का 370 का गैम्बल किस तरीके से पे ऑफ करता है, और यह समझना बहुत जरूरी है कि लोगों के मन में वहाँ क्या चल रहा है। बीजेपी आरएसएस के लिए 370 हटाना एक कोर आइडियोलॉजिकल मुद्दा था। अब इस मुद्दे के लिए अगर हैवी हैंडेड पॉलिटिक्स का इस्तेमाल करना पड़े तो सही, यह मंजूर था बीजेपी को। इंटरनेट शटडाउन हो चुके हैं, अरेस्ट हो चुके हैं, हैवी डिप्लॉयमेंट हो चुका है, लोग सफोकेटेड फील कर चुके हैं पिछले 5-6 सालों में। लेकिन बीजेपी का प्लान यह था कि मिलिटेंसी, पत्थरबाजी को पूरी तरीके से खत्म कर दिया जाए, जिसके चलते फिर स्टेट में स्टेबिलिटी आए, सिक्योरिटी आए, टूरिज्म आए, इन्वेस्टमेंट आए, ये सारी चीजें बढ़े और जम्मू एंड कश्मीर फिर बीजेपी पर कहीं ना कहीं फिर लोग भी उन पर ट्रस्ट करना शुरू करें कि ये इन्होंने एक लॉन्ग गेम खेला है।
तो ये हृदय परिवर्तन क्या हुआ है बीजेपी के लिए? बीजेपी का पहला दावा यह है कि टेरर अटैक्स और कम हुए हैं और पत्थरबाजी खत्म हुई है। इन दोनों फैक्ट्स पर ही ब्रॉड अग्रीमेंट है लोगों में। लेकिन ऐसा नहीं है कि 370 हटने के बाद एकदम शांति की बहाली हो चुकी है, सब कुछ एकदम पीसफुल हो चुका है। अगर सिविलियंस और सिक्योरिटी फोर्सेस के डेथ्स की अगर आप बात करो तो 2022 के अगर जो हमारे पास आंकड़े हैं वो 2018 से कम जरूर हैं, और थ्री जब 370 हटा था, लेकिन अगर आप यही 2022 के आंकड़े 2012, 13, 14 के मुकाबले अगर आप कंपेयर करो तो डेथ्स ज्यादा हुई हैं। यानी यूपीए 2 के एंड में जो लेवल थी, Article 370 हटने के बाद बीजेपी अराउंड वही है या वहाँ तक भी नहीं पहुँच पाई है। तो ऐसा ब्लैंकेट स्टेटमेंट हम नहीं लिख सकते हैं कि मिलिटेंसी खत्म हो चुकी है। इसी के साथ साथ रजौरी, पुंछ जैसे रिलेटिवली पीसफुल जम्मू डिस्ट्रिक्ट्स में मिलिटेंट एक्टिविटी इंक्रीज हुई है। तो याद रखिए, पाकिस्तान डीप स्टेट, आईएसआई अभी तक जम्मू एंड कश्मीर एरिया में जहाँ उसको अपॉर्चुनिटी मिलेगा वहाँ वो प्रॉब्लम क्रिएट करने की कोशिश करेगी। कश्मीरी पंडितों का भी यह मानना है कि उनकी सिक्योरिटी सिचुएशन बेहतर नहीं हुई है। ऐसे भी रिपोर्ट्स हैं कि कश्मीरी पंडित नाराज है बीजेपी के साथ, जो उनकी बातें तो खूब करता है, उनके नाम पर वोट लेता है, लेकिन उनकी एक्चुअल सिक्योरिटी इंप्रूव नहीं कर पाता है। बीजेपी का दूसरा दावा है कि टूरिज्म बहुत बड़े लेवल पर बढ़ा है, कि पहले जो 20 लाख टूरिस्ट आते थे अब वो 1.5 करोड़ तक पहुँच चुके हैं। पर अनफॉर्चुनेटली ये नंबर का भी इसमें थोड़ा सा खेल है। पहले jammu kashmir की सरकार माता वैष्णो देवी और अमरनाथ श्राइन जाने वाले पिलग्रिम्स को टूरिस्ट्स की कैटेगरी में काउंट नहीं करती थी। ये इसलिए क्योंकि पिलग्रिम्स यूजुअली सिर्फ धर्मस्थल पर जाते हैं और फिर वहाँ से वापस चले जाते हैं, वो घूम फिर कर स्टेट की इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट नहीं करते हैं, वहाँ बढ़ावा नहीं होता है, वहाँ पैसे का इंफ्यूजन नहीं होता है। तो स्क्रोल ने जब हिसाब लगाया तो पता चला कि अगर आप टूरिस्ट में पिलग्रिम्स को भी शामिल कर दो तो 2011-12 की अगर हम बात करें तब जम्मू एंड कश्मीर में 1.25 करोड़ टूरिस्ट आ चुके थे। तो यह आंकड़ा तब से बहुत ज्यादा बढ़ा नहीं है। बीजेपी का तीसरा दावा है कि डेवलपमेंट का रफ्तार काफी बढ़ा है, और देखिए यही मेन मुद्दा है, यही मेन आंकड़ा होना चाहिए। लेकिन यहाँ भी नंबर्स कुछ खास बयां नहीं करते हैं। स्टेट की जो जीडीपी ग्रोथ 2015 और 2019 के बीच में थी बिफोर Article 370 वाज abrogated, तो 13.2% था। वही 370 abrogation से आज के बीच में 8.73% तक आ, आ चुकी है। अगर आप चलो कोविड को भी जिम्मेदार ठहरा लोगे तो उसके साथ साथ आपको इंटरनेट शटडाउन को भी मानना पड़ेगा कि that was also one of the reason जिससे बिजनेस ठप हुआ। और ना ही 370 के हटने के बाद बहुत सारा इन्वेस्टमेंट, इंडस्ट्री या जॉब्स आई हैं। लेटेस्ट अगर आप आंकड़ों के बात करेंगे तो अनएम्प्लॉयमेंट 10.7% हो चुका है, नेशनल एवरेज से 4% ज्यादा। यूथ अनएम्प्लॉयमेंट की अगर आप बात करेंगे तो 18.3% है, विच इज वेरी वरिंग।
और इसी के साथ साथ गुस्सा है कि 370 हटाने के बाद भी स्टेटहुड वापस नहीं दिया गया। छह साल से सेंटर बेसिकली स्टेट को कंट्रोल कर रही है, उसके बावजूद महँगाई, बेरोजगारी की हालत खस्ता है। ऊपर से 2022 में Jammu and Kashmir service selection board में पेपर लीक होता है, एक सीवियर पावर क्राइसिस है स्टेट में और सरकारी नौकरियों का कॉन्ट्रैक्चुअलाइजेशन हो चुका है, माने परमानेंट जॉब्स नहीं लग रही हैं और साथ ही साथ यूथ में ड्रग की प्रॉब्लम भी बढ़ रही है। और ऊपर से छह साल से कोई इलेक्टेड असेंबली नहीं है, तो एलजी साहब के ऊपर डिपेंड करना पड़ता है और एलजी साहब की कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। शिकायत यह है कि सारे कॉन्ट्रैक्ट्स अब बाहर के लोगों को मिल रहे हैं, एक अनअकाउंटेबल ब्यूरोक्रेसी पावर में बैठी हुई है और लोग बेचारे जॉबलेस, हेल्पलेस। इन सब चीजों के चलते काफी बड़े लेवल पर jammu kashmir में निराशा और गुस्सा है। सिर्फ 370 की बात नहीं कर रहा हूँ, मुद्दा स्टेटहुड का है, मुद्दा डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेशन का है। इसीलिए शायद इस बार काफी हाई टर्नआउट हमें दिखने को मिल रहा है, क्योंकि लोग उत्साहित हैं कि कम से कम कोई तो डेमोक्रेटिक आउटलेट उन्हें मिल रहा है। अब असली असेंबली कब मिलेगी, असली स्टेटहुड कब मिलेगी, ये तो देखने वाली बात है। अब इंडियन अलायंस का कहना है कि वो बीजेपी पर इतना प्रेशर डालेगी कि तुरंत स्टेटहुड रिस्टोर वो करवा देगी। एनसी और पीडीपी का यह भी कहना है कि वो Article 370 को वापस लाने के लिए फाइट करेगी। एनसी और पीडीपी ने यह भी कहा है कि वो पब्लिक सेफ्टी एक्ट, जिसे ड्रेकोनियन कानून कहा गया है, उसे रिपील करने की कोशिश करेगी। वो कानून जिसके तहत हजारों जर्नलिस्ट, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट और क्रिटिक्स को 2020 और 2023 के बीच में सरकार ने जेल में ठूसा है बिना ट्रायल के और कभी-कभी तो बिना किसी सबूत और किसी वजह के भी। मगर यहाँ पर भी सवाल उठता है कि इस पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत ओमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती ने भी तो अपने टाइम में हजारों लोगों को जेल में डाला था। पीडीपी 2014 से लेकर 2018 तक बीजेपी के साथ अलायंस में थी। नेशनल कॉन्फ्रेंस कहती है 370 वापस लाएँगे, लेकिन अलायंस पार्टनर कांग्रेस इस बात पर काफी चुप है। तो ये कॉन्ट्रडिक्शंस भी हैं जो लोगों को दिखेंगी। कांग्रेस हरियाणा में विनेश फोगाट को टिकट देती है, महिला सुरक्षा की बात करती है, अच्छी बात है, लेकिन वहीं कठुआ जिले के बसोली असेंबली सीट से कांग्रेस ने चौधरी लाल सिंह को टिकट दे दिया। वही आदमी जिसने कठुआ रेप अक्यूज्ड के सपोर्ट में रैली निकाली थी, जो बीजेपी से भी बाहर निकाल दिया गया था, कांग्रेस उन्हें बैठ के टिकट दे रही है। जम्मू एंड कश्मीर के लोग ये हिपोक्रेसी बखूबी देख रहे हैं, सालों से देखते आए हैं। सवाल है कि इस बार वो क्या करेंगे। कश्मीर वैली में इन नेता टाइप लोगों को लेकर एक माइंडसेट चेंज जरूर हो रहा है। यह ऑब्जर्वेशन मैं नहीं कह रहा हूँ, कश्मीर टाइम्स के एग्जीक्यूटिव एडिटर अनुराधा भसीन ने कहा है एक लेख में। उनका कहना है कि लोकसभा इलेक्शंस में कश्मीर वैली में जब रिजल्ट आया तो एक बात तो प्रूव हो गई, खासकर कि ये जो फर्स्ट टाइम वोटर्स हैं, महिलाएँ हैं, यंगस्टर्स हैं, इन्हें एक आउटस्पोकन और बेबाक लीडर चाहिए अब। इसीलिए engineer rashid जैसा एक व्यक्ति इलेक्शन जीतता है जबकि वो तिहाड़ जेल में बंद था।
और, और ऑफ कोर्स एनसी कैंडिडेट वो नहीं जीतता है जो ज्यादा आउटस्पोकन माना जाता था, लेकिन उसे भी हरा दिया जाता है। तो हवा तो इस तरफ बह रही है कि लोग वोट तो भर भर कर रहे हैं, लेकिन जो एस्टैब्लिश्ड पार्टीज हैं उनके खिलाफ गुस्सा है, उनके खिलाफ निराशा है। वो सेंटिमेंट किस तरफ अब फुली जाएगा, शायद इस चीज को तो इलेक्शन ही डिसाइड करेगी और हम एग्जिट पोल तो करते नहीं। मगर यहां उमर अब्दुल्ला का यह भी कहना है कि बीजेपी जानबूझकर engineer rashid और जमात जैसे इनके जो कैंडिडेट्स हैं इनको सपोर्ट कर रही है ताकि कश्मीर वैली में जो वोट बेस है उनका बंटवारा हो जाए। इसीलिए engineer rashid को बेल भी दिया गया है सिर्फ कैंपेन करने के लिए। महबूबा मुफ्ती का भी कहना है कि बीजेपी engineer rashid की आवामी इत्तेहाद पार्टी को फंड कर रही है। दूसरी तरफ engineer rashid का कहना है कि एनसी और पीडीपी ने हमेशा दिल्ली सरकार के, के साथ मिलकर jammu kashmir के लोगों को लूटा है। जब एनसी पीडीपी के लीडर आराम से हाउस अरेस्ट में थे तो वो पांच साल से तिहाड़ जेल में पड़े हुए थे, पानी के लिए वो तरस रहे थे और चाहे जो हो जाए वो बीजेपी के साथ अलायंस नहीं करेंगे। अगर सही में engineer rashid एक सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ सीट्स जीत पाते हैं तो jammu kashmir की ग्रैंड ओल्ड पार्टीज खतरे में आ जाएंगी और एक नए तरीके की डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेशन हमें दिखने को मिलेगी। अब एग्जैक्टली होता क्या है ये तो आठ अक्टूबर को ही पता चलेगा। ज्यादातर एनालिस्ट का प्रेडिक्शन यही है कि कांग्रेस एनसी के पास चांसेस ज्यादा है क्योंकि इस बार जम्मू में उस तरीके का मोदी वेव नहीं दिखने को मिल रहा है। मगर याद रखिए, किसी भी तरीके से यह प्रिडिक्शन करना बहुत मुश्किल होता है। jammu and kashmir बहुत कॉम्प्लिकेटेड मामला है। अगर कोई पहले बोलता कि बारामूला लोकसभा सीट में engineer rashid उमर अब्दुल्ला को हरा देंगे, दो लाख वोट से हरा देंगे, तो आदमी पहले हंसता ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के इलेक्शन से। लेकिन अब यह हकीकत हो चुकी है। jammu kashmir में डर का माहौल चलते लोग अपने पॉलिटिकल ओपिनियन को खुले तौर से शेयर नहीं करते हैं। तो एग्जिट पोल पर मत जाइएगा, पोल पंडित्स पर मत जाइएगा। अभी मुंह की खाई थी उन लोग ने इलेक्शंस के बाद। अब कौन किसके साथ मिला हुआ है यह बताना, इसीलिए मैं बोलता हूं आसान नहीं है। बस यही उम्मीद रखेंगे कि भैया जिस तरीके से नजारा अभी दिख रहा है फर्स्ट फेज ऑफ पोलिंग के बाद, पीसफुल इलेक्टोरल प्रोसेस हो जाए, डेमोक्रेसी बहाल हो जाए, अकाउंटेबिलिटी हो और लॉन्ग टर्म पीस के तरफ हम कम से कम एक कदम तो आगे रख लें। इतने साल अब हो चुके हैं। अगर आप jammu and kashmir से हैं तो प्लीज कमेंट सेक्शन पे अपने ओपिनियन जरूर शेयर करिएगा। आ, बिना किसी को नेम किए, बात सपोर्ट की नहीं है, बात तो हम एक ही चीज सपोर्ट करते हैं यहां, डेमोक्रेसी को सपोर्ट करते हैं, पीस को सपोर्ट करते हैं। आशा करते हैं सेकंड और थर्ड फेज में और भी ज्यादा लोग बढ़ चढ़कर वोट करें और jammu and kashmir अपने लिए नहीं पूरे देश के लिए एक एग्जाम्पल सेट करे in voter turnout. Thanks for watching.